हाय गाइस, कैसे हो आप लोग? I am Kumar Madhukar और आप देख रहे हैं K M learning channel. K M learning channel जो कि आपके BPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया गया है और एक एक टॉपिक को कवर करते हुए छोटे छोटे लेसन के तौर पे आपके सामने मैं प्रस्तुत करता रहा हूं और आने वाले दिनों में भी आप करता रहूंगा। और आप बस ट्यून रहिए KMLearning channel के साथ और हम हमें सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब कर लिया है तो please play press the button, bell button, और ये बेल बटन जो आपके लिए काफ़ी सपोर्टिव रहेगा क्योंकि आपको पता है कि आने वाले दिनों में जब जब मैं लेसन अपलोड करूंगा आपको इसका इंटीमेशन मिलता रहेगा। Immediate intimation and notification will be given to you. So guys, आज का डेट आज के डेट में मैं आज आपके सामने water resources of bihar के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। बिहार का जल संसाधन क्या है जो कि आपके के लिए न केवल मेंस पीटी बल्कि मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेगा। कौन सी योजनाएं हैं, क्या रिसोर्सेज है बिहार के बारे में एक ओवरव्यू देना है मुझे, ठीक है। तो चलिए हम लोग देखते हैं KMLearning channel के अंतर्गत बिहार का जल संसाधन, water resources of Bihar, sixty six B P S C preparation के पॉइंट ऑफ व्यू से। वाटर रिसोर्सेज इन बिहार, देखिए बिहार का जो एग्रीकल्चर है मेनली अगर आप देखेंगे ओवरऑल देखेंगे तो बिहार का ही नहीं बल्कि पूरे इंडिया का एग्रीकल्चर जो है मेनली रेन फेड माना जाता है। रेन फेड मतलब dependent on rain. Similarly Bihar का एग्रीकल्चर भी रेन फेड माना जाता है। रेन फेड मीन्स ध्यान रखिएगा fully dependent on rainfall, right. So Bihar agriculture is mainly rain fed and major source of water is from south west monsoon, right? South west monsoon, correct. And only around fifty-seven percent, आप देखेंगे कि सत्तावन परसेंट जो है कल्टीवेटेड एरिया का इरिगेटेड माना जाता है। ये इंपॉर्टेंट है आपके प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान रखिएगा कि बिहार का एग्रीकल्चर जो है रेन फेड है, मतलब रेनफॉल पे इंडिपेंडेंट है और मेजर रेनफॉल जो होता है साउथ वेस्ट मानसून से होता है। और तीसरा पॉइंट है जो सत्तावन percent of the cultivated area is dependent on irrigation, irrigated है, राइट। मतलब जितना भी कल्टीवेबल एरिया है हमारे बिहार में उसका सत्तावन परसेंट में irrigation की फैसिलिटी प्रोवाइड की गई है। बिहार जो है बेसिकली आप देखिएगा नदियों के जाल से घिरा हुआ है। मतलब बिहार में बहुत सारे नदी हैं। हम लोगों ने पिछले क्लास में, पिछले लेसन में रिवर्स ऑफ बिहार के बारे में डिस्कस किया था, जहां पे अलग अलग रिवर को हम लोगों ने स्टडी किया था ट्रिब्यूटरीज के तौर पे, left bank and right bank tributary of Ganga के तौर पे, और जिससे हमें प्रतीत होता है कि बिहार जो है नदियों के जाल से बना है, राइट। तो जिसके कारण जो है बिहार का जो पार्ट है, खास करके नॉर्दर्न पार्ट जो है, वहां पे ग्राउंड एंड सरफेस वाटर का रिचनेस है। Means Bihar is rich in ground and surface water because because of the higher number of rivers flowing through it, right? So major source क्या हो जाएगा? मेजर सोर्स जो हो जाएगा वो हो जाएगा रिवर्स। रिवर्स में कौन कौन से हैं, नेमली मैं आपको बता दूं कि गंगा रिवर, गंडक रिवर, बूढ़ी गंडक, घाघरा, कोसी, महानंदा, सोन, और उसके बाद पुनपुन, फिर महानंदा, बहुत सारे नदी हैं। कोसी आप लोग देखते होंगे, कमला, इन सारे नदियों के कारण बिहार का जो वाटर रिसोर्सेज है काफी रिच है, खास करके नॉर्दर्न बिहार में, राइट। साउदर्न बिहार में आप जानते हैं कि तीन चार रिवर ही है, जैसे सोन है, पुनपुन है, फल्गु है, ये सब रीजन है, रिवर है जो साउदर्न पार्ट में है। इसीलिए southern part of Bihar is not endowed with rich ground water and surface water, right. वहां पे ground water and surface water नहीं है। एक फैक्टर हो गया रिवर की अनुपस्थिति। दूसरा यह है कि southern part is a little bit higher, little bit part of Chota Nagpur plateau and little bit hilly area, means patch of hills are observed in the southern part of Bihar. So because of that, water resources or ground and surface water resources is not properly available, right? और दूसरा सोर्स है, दूसरा सोर्स क्या है बिहार का वाटर का? रेनफॉल। रेनफॉल जो है बेसिकली बिहार में, जैसा कि पहले मैं बता चुका हूं कि बिहार के एग्रीकल्चर जो है पूरा का पूरा रेन के ऊपर डिपेंडेंट है। तो बिहार का जो रेनफॉल है वो काफी इंस्ट्रूमेंटल रोल प्ले करता है बिहार के एग्रीकल्चर में। और बिहार में जो रेनफॉल का जो सोर्स है वो बेसिकली चार तरह का सोर्स को बांटा गया है इकोनॉमिक सर्वे ऑफ बिहार में। अब देखिएगा, पहला सोर्स है विंटर रेनफॉल के अंतर्गत जो वाटर रिसोर्सेज मिलते हैं। दूसरा है हॉट वेदर रेनफॉल, जो हॉटनेस के कारण रेन होता है। तीसरा है साउथ वेस्ट मानसून, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट माना जाता है। और चौथा है नॉर्थ वेस्ट मानसून, जिसको रिट्रीटिंग मानसून भी बोलते हैं। अगर आपने इंडियन मानसून को पढ़ा होगा इंडिया के रिस्पेक्ट में, तो दो तरह के मानसून होते हैं, साउथ वेस्ट मानसून और north west monsoon. South west monsoon जो है अराइवल ऑफ the monsoon माना जाता है, नॉर्थ वेस्ट जो है इसको बोल, बोला जाता है डिपार्चर ऑफ the monsoon या ये रिट्रीटिंग मानसून, मतलब लौटता हुआ मानसून, राइट। तो ये मेजर सोर्स है बिहार का, दो river and rainfall, correct.
अब मैं आपको बता दूं कि इकोनॉमिक सर्वे से जब आप बिहार के इकोनॉमिक सर्वे को आप गो थ्रू करेंगे, खास करके वाटर रिसोर्सेज के बारे में, तो कहा जाता है कि इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार कि दो हज़ार एक से लेके दो हज़ार सत्रह तक, दो हज़ार एक से लेके दो हज़ार सत्रह तक प्रॉपरली रेनफॉल के बारे में अगर स्टडी किया गया है तो उससे ये रिजल्ट निकलता है कि हाईएस्ट रेनफॉल जो देखने को मिलता है वो that is in the south west monsoon. Means south west monsoon के कारण ही बिहार में हाईएस्ट रेनफॉल या रेन वाटर रिसीव किया जाता है। और लोएस्ट जो मिलता है वो है विंटर रेन। जैसा कि पहले मैं बता चुका हूं, रेनफॉल जो है वो बेसिकली चार सोर्स से है। पहला कौन सा है? पहला विंटर रेनफॉल, दूसरा है हॉट वेदर रेनफॉल, तीसरा है साउथ वेस्ट मानसून और चौथा है north west monsoon. So highest south west monsoon and lowest winter rain, as usual आपको पता ही होगा। अब है देखिए बिहार में जो एनुअल एवरेज, जो कि प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, इस चीज को ध्यान रखिएगा, जो दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार सत्रह तक का स्टडी किया गया उसके अंतर्गत नौ सौ निन्यानवे दशमलव चार मिलीमीटर का रेनफॉल एवरेज एनुअल रेनफॉल माना गया है। इसका मतलब है कि निन्यानवे सेंटीमीटर का एवरेज रेनफॉल देखने को मिलता है एनुअल रेनफॉल, राइट। और इसमें से लगभग पचासी परसेंट जो रेनफॉल मिलता है वो बेसिकली देखिएगा साउथ वेस्ट मानसून से। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूं, हाईएस्ट रेनफॉल जो बिहार में मिलता है वो साउथ वेस्ट मानसून से मिलता है, राइट। अब आगे चलते हैं, यहां तक क्लियर। अब नेक्स्ट पॉइंट में है देखिए लास्ट सेवनटीन ईयर को अगर प्रॉपरली स्टडी किया गया है, जैसा कि इकोनॉमिक सर्वे में लिखा हुआ है, बिहार के इकोनॉमिक सर्वे दो हज़ार उन्नीस के अनुसार, ध्यान रखिएगा, तो बताता है कि दो हज़ार दस का जो एवरेज रेनफॉल था वो सड़सठ सेंटीमीटर था, मतलब छह सौ सतहत्तर दशमलव नौ मिलीमीटर, जो कि सड़सठ पॉइंट सात सेंटीमीटर माना जाता है एनुअल एवरेज, जो कि लोएस्ट माना जाता है लास्ट सेवनटीन ईयर दो हज़ार एक से लेकर दो हज़ार सत्रह तक में। और हाईएस्ट जो देखा गया है एवरेज रेनफॉल वो है पंद्रह सौ छह, मतलब एक सौ पचास सेंटीमीटर, करेक्ट। ये कौन से ईयर में देखने को मिला है? दो हज़ार सात में। ये लास्ट इकोनॉमिक सर्वे में भी यही डेटा था और इस साल लेटेस्ट जो दो हज़ार उन्नीस के फेब में आया था उसमें भी यही डेटा है कि लास्ट सेवनटीन ईयर का हाईएस्ट रेनफॉल जो है दो हज़ार दस में हुआ था, सॉरी दो हज़ार सात में हुआ था, जो कि एक सौ पचास सेंटीमीटर माना गया, और दो हज़ार दस में सबसे कम हुआ था जो सड़सठ सेंटीमीटर था, राइट। अगर आप देखेंगे रेनफॉल पैटर्न, जैसा कि आप लोगों को मैंने पहले भी बताया था एग्रो क्लाइमेटिक डिवीजन बिहार के बारे में, उसमें भी मैंने वहां एग्रो क्लाइमेटिक तीन एग्रो, तीन एग्रो क्लाइमेटिक जोन होता है बिहार में, राइट। आपको पता ही होगा थ्री एग्रो क्लाइमेटिक जोन। तो ऑल थ्री एग्रोक्लाइमेटिक जोन, जो कि zone one, zone two, zone three है, north west, north east and southern part, right. तो ऑल एग्रोक्लाइमेटिक डिवीजन को अगर आप प्रॉपरली ऑब्जर्व करेंगे रेनफॉल के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वहां पे भी डिफरेंट पैटर्न देखने को मिलता है।
जिसमें हाईएस्ट रेनफॉल जो देख, देखने को मिलता है नॉर्थ ईस्ट जोन में, जो कि जोन टू भी बोला जाता है, right. Zone two north east, Kishanganj, Araria वाला, पूर्णिया वाला डिस्ट्रिक्ट, राइट। तो नॉर्थ ईस्ट में सबसे हाईएस्ट रेनफॉल देखने को मिलता है। इसलिए कहा भी गया है स्टडी के अनुसार कि एग्रोक्लाइमेटिक जोन में भी एग्रीकल्चर ये रेनफॉल का पैटर्न वैरी करता है, राइट। और उसके बाद साउदर्न पार्ट जो जोन थ्री है उसमें सबसे कम रेनफॉल देखने को मिलता है। अब यहाँ पे देखिएगा दो हज़ार सत्रह में किशनगंज में हाईएस्ट रेनफॉल देखने को मिला, हाईएस्ट रेनफॉल, राइट, जो कि दो सौ आठ सेंटीमीटर के एवरेज में माना गया, मतलब दो हज़ार नवासी मिलीमीटर। जबकि Arwal Arwal district southern part में है, आपको पता ही है जहां का रेनफॉल कम देखने को मिलता है, तो अरवल में सबसे लोएस्ट रेनफॉल है जहां पे अट्ठावन सेंटीमीटर माना गया है on an average, right. Last seventeen year का सब स्टडी किया हुआ है। अब यहाँ पे देखिएगा total out of thirty eight district, total अड़तीस डिस्ट्रिक्ट है, आपको पता ही है, जिसमें से सत्रह डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जहां पे रेनफॉल जो है स्टेट के एवरेज रेनफॉल जो कि निन्यानवे सेंटीमीटर माना जाता है, दो हज़ार सत्रह में दो हज़ार सत्रह तक निन्यानवे सेंटीमीटर के एवरेज रेनफॉल से ज्यादा रेनफॉल देखने को मिला है, राइट। मतलब अड़तीस डिस्ट्रिक्ट में से सत्रह डिस्ट्रिक्ट में एवरेज रेनफॉल निन्यानवे सेंटीमीटर से ज्यादा रेनफॉल, मतलब कौन सा पार्ट होगा, most of the northern part या most of the zone one and zone two of the agroclimatic agroclimatic zone, correct, right ना। So agroclimatic zone of the northern Bihar means zone one and zone two, या कह सकते हैं zone north west and zone north east, दोनों में हाईएस्ट रेनफॉल देखने को मिलता है। मतलब जो सत्रह डिस्ट्रिक्ट है जहां पे एवरेज स्टेट एवरेज रेनफॉल से हायर रेनफॉल देखने को मिलता है, वो नॉर्दर्न पार्ट में ही बेसिकली देखने को मिलता है, राइट। फिर दो हज़ार अठारह का भी डेटा इसमें निकाला गया है, जिसमें बताया गया कि किशनगंज जो है यहाँ पे दो हज़ार अठारह जो है वो सितंबर अक्टूबर का डेटा के अनुसार है, ध्यान रखिएगा, ना कि होल ईयर का। फिर भी ये तब तक सितंबर तक में ये माना गया कि किशनगंज ही डिस्ट्रिक्ट है जो कंटिन्यूअसली हाईएस्ट रेनफॉल रिकॉर्ड कर रहा है, राइट। जबकि दो हज़ार अठारह के साउथ वेस्ट मानसून होने के बाद एवरेज रेनफॉल लोएस्ट कैटेगरी में अगर देखा गया तो यहाँ पे देखिएगा कि जहानाबाद का नाम आता है, जहां पे उनतालीस सेंटीमीटर मतलब तीन सौ पंचानवे मिलीमीटर। मीन्स दो हज़ार अठारह के अनुसार भी किशनगंज टॉप पे रहा है, दो हज़ार सत्रह तक में भी किशनगंज टॉप पे रहा है ऑन एन एवरेज। और दो हज़ार सत्रह के डेटा के अनुसार जो होल ईयर का डेटा है उसके अनुसार लोएस्ट रेनफॉल जो है वो अरवल में है और हाईएस्ट किशनगंज में है, जबकि दो हज़ार अठारह के सितंबर के अनुसार हाईएस्ट किशनगंज में है और लोएस्ट जहानाबाद में देखा गया है, राइट। तो आप मैप में भी जरूर देखिएगा, ध्यान रखिएगा कि जहानाबाद कहाँ है डिस्ट्रिक्ट, किशनगंज किस जगह पे है, कौन से एग्रोक्लाइमेटिक जोन में है। इस तरह से अगर आप बाइफर्केट करके आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और याद भी हो जाएगा, आपको रटने की जरूरत नहीं है, मगअप करने की जरूरत नहीं है। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट में देखिए, स्टेट गवर्नमेंट जो है अपने इस ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज और सरफेस वाटर रिसोर्सेज को हार्नेस करने के लिए, पोटेंशियल को यूज करने के लिए न केवल प्रोग्राम और स्कीम्स बना रहा है, बल्कि अपना जो सत्तावन परसेंट के आसपास जो कल्टीवेबल एरिया है, उसका irrigation का जो फैसिलिटी है उसको इंक्रीज करने के लिए इंटरनेशनल प्रोजेक्ट भी साइन कर रहा है और इंटर स्टेट प्रोजेक्ट भी साइन कर रहा है। और अगर इस चीज को देखने के बात करते हैं हम लोग, तो आप इंटरनेशनल में देखिएगा सबसे पहले तो नेपाल ही है नॉर्थ में, तो नेपाल के साथ भी सप्तकोसी प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। तो आने आने वाले पॉइंट्स में हम लोग डिस्कस करेंगे। उसके पहले मैं आपको बता दूं कि स्टेट गवर्नमेंट जो है दो हज़ार सत्रह अठारह में लगभग पचपन हजार हेक्टेयर एडिशनल irrigation पोटेंशियल को क्रिएट किया है। ये भी वाटर रिसोर्सेज को बढ़ाने का एक प्रोग्राम है, राइट, या वाटर रिसोर्सेज को प्रॉपर यूटिलाइज करने का। तो पचपन हज़ार hectare of additional irrigation potential was created in seventeen eighteen, right, जिसके आधार पे अगर देखा गया है कि दो हज़ार सोलह सत्रह के कंपैरिजन में दो हज़ार सत्रह अठारह में टोटल पोटेंशियल जो है वो इकहत्तर पॉइंट ज़ीरो तीन लाख हो गया है। और सोलह सत्रह में कितना था, सत्तर पॉइंट आठ चार आठ लाख हेक्टेयर, राइट। तो मतलब क्या हुआ कि इस पचपन हजार को ऐड करने के बाद, एडिशनल irrigation पोटेंशियल को ऐड करने के बाद, अब बिहार में जो क्रिएटेड पोटेंशियल है वो है इकहत्तर पॉइंट ज़ीरो तीन लाख। याद रहेगा, इकहत्तर पॉइंट ज़ीरो तीन लाख। नाइनटीन सेवेंटी थ्री में एक बहुत बड़ा बाढ़ आया था सेवेंटी थ्री से सेवेंटी फोर में, उसके तीन चार साल पहले इकहत्तर होता है, है ना। तो उसे याद रखिए, इकहत्तर लाख हेक्टेयर्स जो टोटल पोटेंशियल है, irrigation पोटेंशियल है बिहार में। अब सत्रह अठारह में इसके यूटिलाइजेशन की बात अगर करें तो utilization of the created potential was eighty percent for major irrigation and same has been increased to ninety percent for minor irrigation. तो क्रिएटेड पोटेंशियल जितना भी है टोटल बिहार में, उसमें से मेजर irrigation का जितना भी पोटेंशियल है उसका अस्सी परसेंट जो है यूटिलाइज किया जा रहा है और माइनर irrigation में नब्बे परसेंट यूटिलाइज किया जा रहा है, करेक्ट। अब देखिए, जैसा कि पहले मैं बता चुका हूं कि पोटेंशियलिटी को या अवेलेबिलिटी को वाटर रिसोर्सेज के मामले में, जल संसाधन के मामले में या वाटर रिसोर्सेज की कमी को पूरा करने के लिए बिहार न केवल अपने पोटेंशियल को क्रिएट कर रहा है बल्कि इंटरनेशनल प्रोजेक्ट भी साइन कर रहा है, बना रहा है। तो ये देखिए सप्तकोसी हाई डैम प्रोजेक्ट जो कि नेपाल के साथ ये प्रोजेक्ट साइन किया गया है और इसमें प्रपोजल दिया गया है इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए, जिसमें irrigation को बढ़ावा दिया जाएगा, फ्लड को मैनेज किया जाएगा। आपको पता ही है कि कोसी रिवर जो है सौरो ऑफ बिहार माना जाता है, जिसके कारण बहुत डैमेज और क्षतिग्रस्त होता है नॉर्दर्न बिहार। तो फ्लड को मैनेज करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी भी पैदा करने का पॉइंट ऑफ व्यू से ये प्रोजेक्ट है हाइडल पावर को बढ़ाने के लिए, ठीक है। सिमिलरली वाटर रिसोर्सेज को अगर प्रॉपरली हार्नेस किया जाएगा, प्रॉपर मैनेज किया जाएगा, तो वाटर ट्रांसपोर्ट की फैसिलिटी भी बढ़ाई जाएगी। तो ये जो है Saptakoshi high dam project India और नेपाल के बीच का प्रोजेक्ट है, जिसमें बिहार भी शामिल है, और इसमें चार पोटेंशियल पॉइंट है, वो है irrigation को बढ़ाना, फ्लड मैनेजमेंट को बढ़ाना, हाइडल प्रोजेक्ट को लाना और वाटर ट्रांसपोर्ट को बढ़ाना, राइट। अब आते हैं इंटर स्टेट की बात अगर करते हैं तो सबसे पहले देखिए इंद्रपुरी जलाशय योजना का नाम आपने सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो ध्यान रखिएगा इंद्रपुरी जलाशय योजना जो है बेसिकली बिहार में इसलिए फॉर्मुलेट किया जा रहा है कि वाटर रिसोर्सेज या वाटर की अवेलेबिलिटी जो है प्रॉपर टाइम पे प्रॉपर मात्रा में हो सके, right. So ensure timely availability of water and full utilization of irrigation irrigation potential. और ये जो है इंद्रपुरी जलाशय योजना जो बेसिकली है वो सोन irrigation सिस्टम से एसोसिएटेड है, करेक्ट। तो अगर BPSC में आपको पूछा जा सकता है, हो सकता है कि इंद्रपुरी जलाशय योजना जो है कौन से irrigation सिस्टम से एसोसिएटेड है, कोसी irrigation सिस्टम या गंडक या बूढ़ी गंडक या सोन, तो ये ध्यान रखिएगा सोन irrigation सिस्टम से एसोसिएटेड इंद्रपुरी जलाशय योजना है, राइट। नेक्स्ट है बान सागर। आप नाम सुने होंगे बान सागर का, काफी फेमस रहा, न्यूज में भी रहा था। तो बान सागर जलाशय योजना ये भी सोन वैली मतलब सोन irrigation फैसिलिटी से एसोसिएटेड है और इसमें न केवल बिहार बल्कि मध्य प्रदेश, यू पी, झारखंड ये सब भी एसोसिएटेड है, राइट। तो बान सागर जलाशय योजना रिवर लिंकिंग में भी नाम आता है बान सागर का, ध्यान रखिएगा बान सागर रिवर। तो ये सोन वैली से एसोसिएटेड है और बान सागर रिवर पे है। बान सागर जलाशय योजना is under Son valley in Madhya Pradesh और यहाँ पे उत्तर प्रदेश और बिहार का कोलैबोरेशन है और साथ में ये भी बोला गया है कि झारखंड का भी कुछ एग्रीमेंट है, राइट। तो बेसिकली ध्यान रखिएगा मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार ये तीनों मिलकर बान सागर जलाशय योजना को आगे बढ़ा रहा है, राइट। फिर देखिएगा दूसरा है अंडर बिहार बंगाल इंटर स्टेट के प्रोजेक्ट में, इंटर स्टेट के प्रोजेक्ट में बिहार बंगाल बिहार बंगाल एग्रीमेंट भी नाइनटीन सेवेंटी एट में साइन किया गया था, जिसमें बेसिकली दो प्रोजेक्ट को प्रपोजल दिया गया था, प्रोजेक्ट का प्रपोजल दिया गया था। पहला था तिलैया धाधर धांधर डाइवर्सन स्कीम। आपको पता ही होगा कि तिलैया कहाँ पे है, झारखंड में। तिलैया धांधर डाइवर्सन स्कीम और दूसरा है अपर महानंदा irrigation प्रोजेक्ट। इन दो प्रोजेक्ट को अभी अप्लीका मतलब लागू नहीं किया गया है, लेकिन ये वेस्ट बंगाल, बिहार और झारखंड ये तीनों मिलके ये प्रोजेक्ट को लाया गया है या प्रपोजल दिया गया है, राइट। तो तिलैया धांधर डाइवर्सन स्कीम और अपर महानंदा irrigation प्रोजेक्ट जो कि बिहार, वेस्ट बंगाल और झारखंड के बीच है।
अब कुछ और है अदर कॉमन प्रोजेक्ट जो बिहार और झारखंड के बीच में है, उस चीज को मैं हाईलाइट कर देता हूं आप लोगों के लिए, जो कि नामा नेमली आपको याद रखना है कि किससे एसोसिएटेड है, तो बिहार और झारखंड के बीच में है। तो पहला देखिए उत्तर कोयल जलाशय योजना, आपको पता ही होगा D V C project, D V C Damodar Valley Corporation, तो डी वी सी प्रोजेक्ट में कोयल रिवर का नाम भी आता है, वहीं पे तिलैया भी है। तो उत्तर कोयल जलाशय योजना बिहार झारखंड के बीच में, बताने जलाशय योजना बिहार झारखंड के बीच में, फिर ठीक है बतेश्वर ना बते, बतेश्वर स्थान गंगा पंप नहर योजना, ये भी बिहार और झारखंड के बीच है। फिर चंदन जलाशय योजना, ये भी बिहार और झारखंड के बीच है। अपर सकारी जलाशय योजना, ये भी बिहार और झारखंड के बीच में है। और बरनार जलाशय योजना, ये भी बिहार और झारखंड के बीच में है। तो बेसिकली आप देखिएगा कि बिहार का जो मेजर प्रोजेक्ट छोटे छोटे जलाशय योजना के तौर पे जो एग्रीमेंट है बहुत सारा झारखंड के साथ में है, राइट। तो ये आपका वाटर रिसोर्सेज था, और वाटर रिसोर्सेज को प्रॉपरली हार्नेस के लिए या वाटर अवेलेबिलिटी को प्रॉपर रखने के लिए या प्रॉपर टाइम पे उपलब्ध करवाने के लिए बिहार गवर्नमेंट इंडिया के कॉपरेशन के साथ या इंडिया के साथ में अलग अलग एग्रीमेंट साइन किया है। जहां पे इंटरनेशनल प्रोजेक्ट की बात आती है तो वहां इंडिया इन्वॉल्व तो होगा ही, इंटरनेशनल प्रोजेक्ट है तो, और इंटर स्टेट में बिहार जो है अलग अलग स्टेट से अलग अलग एग्रीमेंट करके अपने irrigation पोटेंशियल को बढ़ा रहा है या irrigation वाटर अवेलेबिलिटी को बढ़ा रहा है और साथ में एग्रीकल्चर के ऊपर इंफेसाइज कर रहा है, राइट। तो ये सारे प्रोग्राम थे, स्कीम था जो आपके प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है guys. So guys I will request you all कि आप इस लेसन को दोबारा देखिए और जो मैं आपको लेसन अभी अपलोड किया हूँ उस चीज का ध्यान रखिएगा। ये जो लेसन है बहुत ही relevant information के साथ, लेटेस्ट डेटा के साथ में है, एकदम अत्यंत लेटेस्ट डेटा इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार है, बिहार के इकोनॉमिक सर्वे के अनुसार। और मेरे लेसन को देखने देखने का एक तरीका मैं आपको बताता हूँ कि मिनिमम आपको दो बार लेसन देखना है। पहली बार जब आप लेसन देखते हैं तो आप प्रॉपरली छोटे छोटे पॉइंट जो प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आता है या आ सकता है उस चीज को आप अपने कॉपी में जॉट डाउन कीजिए, पेपर पेंसिल या पेपर कलम हमेशा साथ में रखिएगा। और जब दूसरी बार देखते हैं तो उसी चीज को जो आपने नोट किया उसको लिंक कीजिए कि अच्छा ये चीज मैंने पढ़ लिया या मुझे याद हो गया या मगअप कर लिया, उस चीज को लिंक कीजिए और उससे कुछ और चीज निकालिए। दोनों एंगल दोनों बार देखने में एक चीज का ध्यान रखिएगा कि एक बार एंगल आपका प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हो और दूसरा एंगल आपका मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से हो। तो हर एक वीडियो के पीछे आप एक बार पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से फैक्ट्स को नोट कर लीजिए और दूसरी बार मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बनाने की कोशिश कीजिए कि अगर वाटर रिसोर्सेज के ऊपर बिहार में किसी तरह का क्वेश्चन आता है तो हम कैसे हंड्रेड वर्ड से टू हंड्रेड में लिख सकते हैं, राइट। तभी आपका प्रॉपर स्टडी हो सकता है, अदरवाइज पीटी की तैयारी करना कोई अच्छी बात नहीं होती है। मेंस की तैयारी तैयारी जो है प्रॉपर होना चाहिए, राइट।
So guys, keep watching and always tune to K M Learning channel, and if you have not subscribed तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि इंटीमेशन आपको मिल सके। So guys, thank you, and lastly feel free to ask me any time any question with regard to your study, your preparation for civil services examination. Thank you.